धोखा धोखा धोखा। दोस्तों एक बार फिर से पलटू चाचा ने धोखा कर दिया है सभी विद्यार्थियों के साथ। जैसा कि आप लोगों ने देखा था, बिहार पुलिस के जो भी एग्जाम होने वाले थे, चाहे ड्राइवर हो या फिर होमगार्ड हो, उन्हें तो रद्द कर दी गया गया था। साथ ही साथ यहाँ पर बिहार पुलिस एसआई के जो होने वाले थे मेंस एग्जाम, उसे भी रद्द कर दिया गया है। तो यह नोटिस आप लोग देख सकते हैं। तो नोटिस कुछ इस प्रकार से दिए हुए यहाँ पर बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग बिहार द्वारा जो विज्ञापन संख्या जारी किए गए थे एक ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत पुलिस अवर निरीक्षक, परिचारी सहायक अधीक्षक कारा के लिए सीधी भर्ती, सहायक अधीक्षक कारा भूतपूर्व के लिए जो एग्जाम होने वाले थे ग्यारह दस दो हज़ार बीस रविवार को, वो अब आयोजित नहीं होंगे। किस वजह से आयोजित नहीं होंगे? तो जिला प्रशासन द्वारा बिहार विधानसभा चुनाव के कार्य के लिए कुछ परीक्षा केंद्रों पर अधिग्रहण किए जाने के कारण दिनांक ग्यारह दस दो हज़ार बीस को आयोजित होने वाली मुख्य परीक्षा स्थगित जाती है। उक्त परीक्षा के लिए सभी अभ्यर्थियों का प्रवेश पत्र निर्गत किया गया था, जिसे रद्द किया जाता है। बहुत अच्छी खबर है। मुख्य परीक्षा अब दिनांक ग्यारह दो हज़ार बीस को दो पालियों में आयोजित कराई जाएगी, जिसके लिए सभी अभ्यर्थियों को नया प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा। एक तरह से देखें तो ये अच्छी बात भी है उन लोगों के लिए जिनकी तैयारी फिलहाल बेहतर नहीं हो पाई थी, तो उन्हें एक मौका मिल गया और अपनी तैयारी को बेहतर कर सके। बट ये चुनाव को लेकर इस तरह से एग्ज़ाम को रोकना ये भी गलत है, क्योंकि सरकार को बस अपनी पड़ी है। पलटू चाचा बस चाहते हैं कि उनके रिजल्ट एक बार आ जाए, उसके बाद चुनाव हो जाए, उसके बाद विद्यार्थी के साथ जो होना होगा वो तो होगा ही। बाकी आप लोग जानते ही इतने सालों से यहाँ पे नीतीश कुमार की सरकार है और क्या हो रहा है विद्यार्थियों के साथ, ये सब आपके नज़रों के सामने है। फिलहाल यहाँ पे मैं राजनीतिक मुद्दा या राजनीतिक कोई भी बात नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे किसी भी पार्टी से लेना देना नहीं है। यहाँ पे सिर्फ पढ़ाई से रिलेटेड हम लोग बातें करते हैं। बट ये सब आपके आंखों के सामने दिख रहा है कि किस लिए एग्जाम को रोका गया, तो बिहार विधानसभा चुनाव के कार्यों के लिए। और आपने इससे पहले भी देखा होगा बिहार पुलिस जो कांस्टेबल एग्जाम होने वाले थे उन्हें भी किया गया, साथ ही ड्राइवर के जो एग्जाम थे उसे भी रोक दिया गया, कारण कि वहाँ पे नहीं मिल रहे स्कूल वगैरह जो भी है, सबको अपने इलेक्शन के लिए इन्होंने रख रखा है। तो ये बिल्कुल गलत है। विद्यार्थी को साइड करके पहले इन्हें अपने इलेक्शन चाहिए, जब इलेक्शन हो जाएंगे उसके बाद देखा जाएगा विद्यार्थी क्या है नहीं है। इससे पहले इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता विद्यार्थियों को लेकर। तो लेटेस्ट अपडेट इसे आप लोग शेयर जरूर कर दें कि नए डेट भी साथ ही साथ बता दिए गए कि एग्जाम जो है Bihar police SI mains exam जो है वह होंगे उनतीस ग्यारह दो हज़ार बीस को। ग्यारह दस दो हज़ार बीस को जो होने वाले थे उन्हें फिलहाल रद्द कर दिया गया है। इसे शेयर कर दें ताकि सभी तक ये सूचना पहुंच सके। बाकी इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल से जुड़े रहे, ताकि जो भी नए अपडेट आए इसकी सूचना आपको सबसे पहले चैनल के माध्यम से मिलते रहे। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।